हेलो गाइस, तो आज हम लोग बात करेंगे लेसन नंबर 74 और 128 पैराग्राफ राइटिंग। यहाँ पे देखिए पैराग्राफ राइटिंग के बारे में पूरा बात करेंगे हम लोग। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल दिया हुआ भी है पैराग्राफ हमबर्गर। यहाँ पे एक्सरसाइज ये है पैराग्राफ हमबर्गर। यहाँ पे जैसे टॉपिक सेंटेंस मतलब कि टॉपिक क्या है हम लोगों का, I love eating ice cream. यहाँ पे आइसक्रीम के ऊपर बात किया गया है। डिटेल वन, यहाँ पे डिटेल वन क्या है, my favourite flavour is chocolate and I like to eat it in a cone. मतलब यहाँ पे देखिए डिटेल दिया गया है उसके बारे में। पहले तो टॉपिक का सेंटेंस लिखा गया है, उसके बाद उसके बारे में तीन डिटेल दिए गए हैं। लास्ट में वहाँ पे कंक्लूज़न, कंक्लूज़न मतलब कि लास्ट में आपको बताना है कि इन सबसे क्या ये निकल कर के आता है, ठीक है। तो कंक्लूजन में इसने ये लिखा है कि I ice cream is the best dessert, ठीक है। तो यहाँ पे ये एक बस एक एग्जांपल दिया है, इसको आपको देख करके समझना है। और यहाँ पे हम बर्गर, हम बर्गर मतलब हम बर्गर से आपको ये चीज़ समझना है कि जैसे कि यहाँ पे ये जो लिखा गया है हम बर्गर भी इससे रिलेटेड है। मतलब कैसे आप कह सकते हैं, क्योंकि हम बर्गर में जो है आप लोगों ने बर्गर खाया होगा तो बर्गर में देखिए सबसे ऊपर बन होता है, फिर नीचे वेज वेजिटेबल्स होते हैं। वेजिटेबल्स मीन्स आप अनियन होते हैं, पोटैटो ऑनियन होते हैं, टमाटो होते हैं और चीज़ वगैरह होते हैं। तो वो सब चीज़ें आप यहाँ पे उससे रिलेटेड कहीं ना कहीं ये चीज़ है, तो यहाँ पे उस चीज़ को रिलेट करके यहाँ पे आपको बताया गया है, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे पैराग्राफ हमबर्गर इसको नाम दिया गया है। नाउ एक्सरसाइज बी देख लेते हैं। यहाँ पे सेम वही चीज़ आपको करना है, write a paragraph on any topic that you have learned at F E A. मतलब आपने जो एफ ई ए में पढ़ा है, जैसे कि कुछ भी आपने जो भी चीज़ पढ़ी है एफ ई ए में, ठीक है, जैसे कि आपने कॉन्फिडेंस लेवल अपना बढ़ाना सीखा है, आपने आपको प्रेजेंट करना सीखा, आपने इंग्लिश स्पीकिंग सीखा, आपने पंक्चुअलिटी सीखा आपने, तो वहाँ पे आपको कुछ भी, ठीक है, रूल्स ऑफ एफ ई ए, कोई भी एक हेडिंग आपको यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। ओपनिंग सेंटेंस, यहाँ पे ओपनिंग सेंटेंस में आ, कोई भी एक हेडिंग लिख देनी है जिस पे आप अच्छी तरीके से उसको डिटेल से बता पाएँ, ठीक है, डिटेल में बता पाएँ। और उसके बाद आपको यहाँ पे उसको क्या करना है, डिस्क्राइब कर देना है, डिटेल दे देना है आपको। आप फाइव नहीं हो पा रहे हैं तो फोर भी अगर आप डिटेल दें तो फिर भी सही है। नाउ लास्ट में आपको क्लोज कर देना है, ठीक है। क्लोजिंग मतलब कि लास्ट में आपको कंक्लूजन, कंक्लूजन दे देना है। नाउ जैसे कि आप हेडिंग में अगर हम ले लेते हैं पंक्चुअलिटी को, ठीक है, अगर पंक्चुअलिटी अगर हम हेडिंग में लेते हैं तो फिर यहाँ पे मान लीजिए पहला डिटेल हम लोग क्या लिख सकते हैं, we can define punctuality by regularity. Means punctuality का मतलब क्या होता है कि uh, आपको रूल्स का पालन करना चाहिए, ठीक है। You have to follow that rules means आपको रेगुलर रहना है। और सेकंड में आप ये लिख सकते हैं we have to come on time, मतलब आपको टाइम पे आना चाहिए। And we have to use polite words, never use rude words और abusive language, abusive abusive languages, respect to your all facilitator. इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, पूरी तरीके से आप पंक्चुअलिटी के बारे में बता सकते हैं। लास्ट में क्लोजिंग सेंटेंस, क्लोजिंग सेंटेंस में आपको बता, आपको यहाँ पे लिखना है we know that, मतलब देखिए क्लोजिंग मतलब आपको पूरा कंक्लूजन बताना है कि पंक्चुअलिटी का मेन थीम क्या, मेन चीज़ क्या है, क्यों हमको पंक्चुअलिटी, पंक्चुअलिटी फॉलो करना चाहिए। इस तरीके से आप सोच करके यहाँ पे लास्ट में आपको बताना है। जैसे कि यहाँ पे आप लिख सकते हैं we have, we must have to follow punctuality और we have, we must have to be regular in classes, मतलब हमको क्लासेस में ज़रूर से ज़रूर रेगुलर होना चाहिए। पंक्चुअलिटी का मेन मतलब यही है, हमको रेगुलर होना चाहिए। पंक्चुअलिटी का मेन मतलब भी, मेन मीनिंग यही होता है कि रेगुलर होना, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने बस एक एग्जांपल लेकर के आपको समझाया, बाकी आपको यहाँ पे और आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे लिख सकते हैं, जैसे इंग्लिश स्पीकिंग पे भी आप लिख सकते हैं और बाकी सारी बहुत सारी स्किल्स हैं जो एफ ई ए में वो हुआ हमारा इंक्रीज़ किया जाता है, हमारा इम्प्रूव किया जाता है, तो उस चीज़ के ऊपर आप यहाँ पे लिख सकते हैं। नाउ यहाँ पे देखिए जो ऊपर आपने यहाँ पे है क्या, देखिए write the above sentence in the form of paragraph. यहाँ पे जो चीज़ आपने ऊपर पॉइंट्स में लिखा है उसी चीज़ को आपको यहाँ पे पैराग्राफ में लिख देना है। जैसे कि हम लोगों ने पंक्चुअलिटी में लिखा था तो सिंपली आपको यहाँ पे लिख देना है, जैसे कि पंक्चुअलिटी हम लोग कैसे लिख सकते हैं, देखिए आप कह सकते हैं punctuality means regularity and follow the all rules and regulation. If you want to become a punctual person then you have to be regular in classes and always use polite words like please, excuse me, sorry, etcetera, and, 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 take care of your timing also, because if you came regularly but not on time then you are not punctual person, so please come on time in classes. तो इस तरीके से देखिए आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक डिस्क्राइब कर सकते हो उस चीज़ को, पैराग्राफ में लिख सकते हैं, ठीक है। मेनली आपको बस यही करना है कि उस चीज़ को कैसे आप पैराग्राफ में लिखेंगे। आप ऊपर जो जो पॉइंट में था नीचे आपको उसे पैराग्राफ में, तो जैसा कि मैंने आपको बताया सेम इसी तरीके से आपको उस चीज़ को पैराग्राफ में, जैसा कि मैंने यहाँ पंक्चुअलिटी के ऊपर बताया है तो आप किसी और चीज़ को यहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है। कोई भी एग्जाम्पल जो कि आपको एफ ई ए में पढ़ाया गया हो। नाउ यहाँ पे देख लेते हैं फिर नेक्स्ट क्या है, सेल्फ एंड पीयर असेसमेंट। यहाँ पे हम लोगों ने प्रीवियस लेसन्स में भी किया है ये इस चीज़ को, ठीक है। यहाँ पे आपको अपने पीयर मतलब अपने पार्टनर का चेक करना है और अपना भी करना है, सेल्फ और पीयर यहाँ दोनों दिया हुआ है, तो यहाँ से टिक करना है और अगर उसने किया है इस चीज़ को फॉलो तो आप टिक कर देंगे, नहीं किया तो आप आ, ऐसे रॉन्ग कर देंगे, ठीक है। तो सबसे पहला क्या है कि आपके पार्टनर ने और आपने इन्वर्टेड कॉमा और एक्सक्लेमेटरी मार्क और क्वेश्चन मार्क, इन सबसे इंड इंड किया है, end the sentence correctly using, मतलब सेंटेंस को इस इंड किया आपने, ख़त्म किया है इस चीज़ों को, इन चीज़ों का यूज करके। अगर आपने किया है तो सही पे टिक करेंगे, नहीं तो फिर आप अनटिक मारेंगे उस पर, मतलब रॉन्ग का भी टिक मार सकते हैं, ठीक है। बिगिन सेकंड क्या है, begin each sentences sentence with a capital. क्या आपने कैपिटलाइजेशन का यूज किया है, कैपिटल लेटर से स्टार्ट किया है सबको, जो भी सेंटेंसेस स्टार्ट हो रहे हैं, अगर आपने किया है तो आपने और आपके पार्टनर ने, तो आप टिक कर सकते हैं, ठीक है। नाउ थर्ड क्या है, spell most of the words correctly, मतलब आपने मोस्ट ऑफ द वर्ड्स का स्पेलिंग, जो भी वर्ड्स हैं स्पेलिंग आपने करेक्टली लिखा है कि नहीं लिखा है। नाउ नेक्स्ट क्या है, write at least three different detail about the topic, मतलब आपने कम से कम तीन डिफरेंट डिटेल आपने बताया, तो हाँ हम लोगों ने तीन डिफरेंट डिटेल बताए हैं। नाउ लास्ट क्या है, स्ट्रगल वाइल राइटिंग दिस, तो क्या आपने इस, इसको लिखते समय स्ट्रगल किया है, अगर आपने स्ट्रगल किया है तो आप यहाँ पे येस करेंगे, नहीं तो फिर आप नो करेंगे, मतलब कि टिक करेंगे, नहीं तो फिर यहाँ पे रॉन्ग वाला टिक करेंगे, ठीक है। नाउ प्रूफ रीडिंग सिम्बल्स, मतलब यहाँ पे देखिए सिम्बल्स आपको दिया गया है कि प्रूफ रीडिंग के सिम्बल्स क्या क्या हैं। तो यहाँ पे हम लोग सब पहले से जानते हैं, C for capitalization, P for punctuations, S P for spellings, S T for sentence structure, W for word word order, H for handwriting illegible, now I for I indent, ठीक है। तो ये सब हम लोग पहले से ही जानते हैं, ये हम लोगों ने बहुत बार पढ़ चुका है। And thank you so much, ये लेसन कंप्लीट हो गया है। अगर आपको इसमें कहीं पे भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं।